असलाम अलेकुम आज हम आपको फालसे के शर्वत की रेसिपी बताएंगे उसके लिए हम लेंगे 300 ग्राम फालसे तीन ग्लास पानी आफ कप चीनी आफ टीस्पून काला नमक अब फालसे के शर्वत को तयार करेंगे पानी को ठंडा लेना है और फालसे को भी थोड़ी देर के लिए फ्रीज में रख दीजेगा सबसे पहले हम चीनी डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालके इसको ग्राइंड करेंगे ताकि चीनी अच्छे तरह मिक्स हो जाए अगर आप दानेदार चीनी ले रहे हैं तो फिर उसको प्राइब दानेदार चीनी ले रहे हैं इसको पहले थोड़ा ग्राइंड करना पड़ेगा और अगर पॉड़र इस्तमाल कर रहे हैं तो फिर आप ड्राइर्ट यूज कर सकते हैं अब हम फाल से डालेंगे काला नमक और पानी अब इसको अच्छी तरह ग्राइंड करेंगे अब यह ग्राइंड हो चुका है अब हम इसको चानेंगे हम इसको इसलिए छान रहे हैं ताकि इसके सीट्स अलग हो जाएं और सिर्फ हमें जूच मिले इसका यह हमने पूरा छान लिया है और सीट्स अलग कर दिए इसके अब यह फाल पाजूच अब आप इसको सर्फ कर सकते हैं गर्मी के मौसम में पालसे का शर्वत पीना मुफित है और अगर आप को काला नमक ज्यादा मिलाना है तो आप मिला सकते हैं